रायता तो आप लोगों ने बहुत खाया होगा, लेकिन कभी मशरूम का रायता खाया है? जी हाँ, आज मैं आप लोगों के लिए रेसिपी लेके आया हूँ मशरूम के रायते की, जो बहुत ही स्वादिष्ट है और हेल्दी भी। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। तो सबसे पहले एक पैन में हम एक चम्मच बटर ले लेंगे। बटर हमें थोड़ा ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। और इसमें हम थोड़ी सी ऐड करेंगे कसूरी मेथी। तो यहाँ पे कसूरी मेथी ऐड कर दी है मैंने। और ये है एक कप ब्लांच किए हुए मशरूम। मैं ऑयस्टर मशरूम यूज़ कर रहा हूँ, आप कोई भी मशरूम ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने मशरूम को उबाल लिया था और वही हमने उसके छोटे-छोटे पीसेस इसमें ऐड किए हैं। तो यहाँ पे हम इसे एक मिनट के लिए बटर के साथ फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैं बटर के साथ इसे हल्का हल्का फ्राई कर लेता हूँ। सिर्फ हमें एक मिनट ही पकाना है, ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पे हमारे मशरूम रेडी हो चुके हैं। इसे हम साइड में निकाल के रख लेंगे और आगे की प्रोसेस चालू करेंगे। तो यहाँ पे मैं दही ले रहा हूँ डेढ़ सौ ग्राम। ये मैंने पैकेट वाला दही यूज़ किया है, आप चाहें तो घर का रेगुलर जो जमा हुआ दही रहता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे विस्कर के अच्छे से मिला लेंगे, विस्कर की सहायता से। तो इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे जिससे ये एक सी कंसिस्टेंसी में आ जाए, बहुत ज़्यादा थिक ना रहे। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन हरी मिर्च। तो बारीक कटी हुई हरी मिर्च थी और ये हमारा फ्राई किया हुआ मशरूम। तो यहाँ पे मशरूम ऐड कर दिया है मैंने। और ये गया इसमें छोटी चम्मच से जीरा पाउडर और ये थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए, आप चाहें तो तीखी वाली भी यूज़ कर सकते हैं। और ये गया इसमें काला नमक, काला नमक ज़रूर डालें। और ये थोड़ा सा सादा नमक, नमक आप अपने स्वाद अनुसार ऐड करें। और ये बारीक कटी हुई हरी धनिया। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे वापस से और हमारा रायता रेडी हो गया है। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना, झटपट बनता है लेकिन स्वाद में लाजवाब और बहुत हेल्दी भी। तो कैसी लगी आप लोगों को रेसिपी ज़रूर बताइएगा। इसे हम थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च से गार्निश कर देंगे, देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल बटन की घंटी को ज़रूर दबा दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट रेसिपी में। जय हिंद।